अस्सलाम उलेकुम वरह्मतुलाही वबराकातु हूँ हमारा आज का मेसिज है जल्द बाजी नहीं करने जल्द बाजी नहीं करने नर्सी सीनियर क्लास हम पढ़ेंगे इंग्लिश हमारे लेसन का टॉपिक है लेटर, लेटर्स, लेटर, लेटर्स बच्चो सबसे पहले हम सीखेंगे लेटर क्या है, लेटर किसे कहते हैं हमने अपनी इंग्लिश की बुक में 26 अलफाबेट को पढ़ा है बच्चो अलफाबेट दो तरीकों से लिखे जाते हैं कैपिटर लेटर्स एंड स्मॉल लेटर्स यहाँ पर आज मैं अपना लेसन स्टार्ट करने से पहले बताती हूँ कि मैंने कैपिटर लेटर्स में कुछ एक्जेम्पल्स लिखी है जिस से हम सिखेंगे लेटर क्या है स्टार्ट करते हैं फर्स्ट एक्जेम्पल मेरे पास है जी ए बच्चो ए ए क्या है एक लेटर है ए क्या है एक लेटर है सेकंड एक्जेम्पल मेरे पास है बच्चो ये औरिंज कलर में मैंने लिखा है एम एम क्या है एक लेटर है एम क्या है एक लेटर है आगे देखते हैं ये है एल क्या है एल एल क्या है एक लेटर है बच्चो एल क्या है एक लेटर है हम लेटर की पहचान करने के लिए बहुत सी एक्जेम्पल्स दे सकते हैं फॉर एक्जेम्पल एल आर ए एल क्या है एक लेटर है R क्या है? एक letter है E बच्चो एक letter है O एक letter है अब हमने letter को सीख लिया अब हम सीखेंगे letters क्या है letters किसे कहते हैं? examples आपके सामने है first example देखते है A, M, L A, M, L बच्चो A एक लेटर है M भी एक लेटर है L भी एक लेटर है अब हमने यहां पर इन तीनों लेटर्स की एक फैमली बना दी तो ये बन गे लेटर्स क्या बने लेटर्स जी हाँ Next example K, R, U K एक लेटर है R एक लेटर है U एक लेटर है तो बच्चो यहां पर मैंने इनको एक ब्लॉक में अकठा किया तो ये बन गे लेटर्स क्या बने लेटर्स यहां पर मेरी last example जो है उसको हम देखते हैं E, O, T E, O, T बच्चो अब मैंने इनको एक सेट बना दिया तो ये बन गे लेटर्स क्या बने लेटर्स जी बच्चो हम यहां पर ये सारे के सारे मेरे पास हैं Letters क्या है Letters जी हम बहुत सी इग्जेंपल से Letter और Letters का Difference जान सकते हैं दच्चो यह हमारा English का Lesson था जो हमने पढ़ लिया अब आपकी English की डाइरी Homework Write any 10 letters on your notebook आपने अपनी English की notebook पर 10 letters को लिखना है यह हमारा आज के English का Lesson था Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh